यदि f R plus से आर प्लस तथा g फलन है आर प्लस से आर प्लस निम्न प्रकार से परिभाषित हो कि एफ एक्स बराबर एक्स स्क्वायर और जी एक्स बराबर अंडर रूट एक्स, तो जी ओ एफ तथा एफ ओ जी ज्ञात कीजिए, क्या ये तुल्य फलन है? यहाँ हमें, हम देखते हैं कि फलन एफ एक्स हमें दिया गया है, एफ एक्स है एक्स स्क्वायर और जी एक्स है अंडर रूट एक्स। दोनों फलनों के प्रांत और सहप्रांत समान हैं, आर प्लस हमें दिए गए हैं। तो हम पहले जी ओ एफ एक्स निकालते हैं। स्पष्ट है, हम जानते हैं कि जी ओ एफ एक्स का मान जी ब्रैकेट में एफ एक्स के बराबर होता है। ये संयुक्त फलन की परिभाषा है कि जी ओ एफ एक्स का मान जी ब्रैकेट में एफ एक्स के बराबर होता है। अब हम एफ एक्स का मान एक्स स्क्वायर रखते हैं तो हम प्राप्त करेंगे कि ये मान हो गया जी एक्स स्क्वायर। अब क्योंकि हमने जी एक्स स्क्वायर का मान ज्ञात करना है तो लेफ्ट हैंड साइड में यदि हम इस x के स्थान पर एक्स स्क्वायर रखेंगे तो राइट हैंड साइड में भी हमें एक्स स्क्वायर रखना पड़ेगा, अर्थात यह मान हो जाएगा अंडर रूट एक्स का स्क्वायर जो कि x के बराबर है। हमने धनात्मक मान लेना है, अर्थात हमें जी ओ एफ एक्स का मान x के बराबर मिलता है। अब हम एफ ओ जी एक्स का मान निकालते हैं तो स्पष्ट है कि यह मान एफ ओ जी एक्स का मान एफ ब्रैकेट में जी एक्स होता है। ये हम जानते हैं परिभाषा से, संयुक्त फलन की composite function की परिभाषा है कि F O G X F bracket में जी एक्स के बराबर होता है। क्योंकि जी एक्स हमें अंडर रूट एक्स दिया गया है तो यहां जी एक्स के स्थान पर यदि हम अंडर रूट एक्स रख दें तो यह मान हो गया एफ अंडर रूट एक्स। अर्थात यदि हम x में, एफ एक्स में यहां अंडर रूट एक्स रखते हैं तो यहां भी हमें x के स्थान पर अंडर रूट एक्स रखना पड़ेगा और यह मान अंडर रूट एक्स का होल स्क्वायर हो जाता है जो हमको देता है x के बराबर। तो यहां हमने जी ओ एफ एक्स का मान x प्राप्त किया और एफ ओ जी एक्स का मान हमने x प्राप्त किया। अब चूंकि हम देखते हैं कि एफ ओ जी और जी ओ एफ दोनों के प्रांत और सहप्रांत समान हैं तथा जो एफ ओ जी है वो जी ओ एफ के बराबर है, x belongs to R plus के प्रत्येक मान के लिए। यहाँ एफ ओ जी और जी ओ एफ दोनों के प्रांत और सहप्रांत आर प्लस हैं और एफ ओ जी और जी ओ एफ बराबर हैं, इसलिए जो एफ ओ जी और जी ओ एफ हैं वो हम देखते हैं कि तुल्य फलन है, क्योंकि मान हमको बराबर मिले हैं, दोनों का मान हमें x के बराबर मिला है, इसलिए यहाँ हम पाते हैं कि एफ ओ जी और जी ओ एफ तुल्य फलन हैं, इक्विवेलेंट फंक्शन है। यदि एफ आर टू आर तथा जी आर टू आर दो ऐसे फलन हैं कि एफ एक्स बराबर तीन एक्स प्लस चार तथा जी एक्स बराबर एक बटा तीन इंटू एक्स माइनस चार, तो एफ ओ जी एक्स तथा जी ओ एफ एक्स ज्ञात कीजिए तथा जी ओ जी एक का मान भी ज्ञात कीजिए। हमें यहाँ दो फलन मिले हैं, एफ एक्स बराबर है तीन एक्स प्लस चार और जी एक्स हमें दिया गया है एक बटा तीन एक्स माइनस चार। हम एफ ओ जी एक्स निकालते हैं तो हम जानते हैं कि एफ ओ जी एक्स बराबर होता है संयुक्त फलन की परिभाषा से एफ जी एक्स, ब्रैकेट में हम लिखते हैं एफ और ब्रैकेट में लिखते हैं जी एक्स। ये संयुक्त फलन की परिभाषा के अनुसार एफ ओ जी एक्स बराबर एफ ऑफ जी एक्स होता है। अब जी एक्स यहां हमें दिया गया है एक बटा तीन इंटू एक्स माइनस चार के बराबर, तो हम यहाँ जी एक्स का मान एक बटा तीन एक्स माइनस चार लिख देते हैं। हमने क्या किया, हमने जी एक्स का मान एक बटा तीन एक्स माइनस चार लिख दिया। अब क्योंकि एफ एक्स यहाँ तीन एक्स प्लस चार दिया गया है प्रश्न में, तो अब हमें x के स्थान पर क्या हमको मिल चुका है एक बटा तीन एक्स माइनस चार, अर्थात इस x के स्थान पर भी हमें एक बटा तीन एक्स माइनस चार लिखना होगा, अर्थात यह मान हो जाएगा तीन, x के स्थान पर हमने लिख दिया एक बटा तीन एक्स माइनस चार प्लस चार यहां पहले से है, तो मान सरल करने से क्या बन गया, x माइनस चार प्लस चार, अर्थात चार से चार कैंसिल हो गया, ये मान आ गया x के बराबर। तो एफ ओ जी एक्स का मान x के बराबर है। अब हम जी ओ एफ एक्स को ज्ञात करते हैं, तो जी ओ एफ X होता है परिभाषा से g of f x, g bracket में एफ एक्स, और एफ एक्स हमें ज्ञात है कि तीन एक्स प्लस चार है, इसलिए एफ एक्स का मान हमने तीन एक्स प्लस चार रख दिया, तो ये मान हो गया जी ऑफ तीन एक्स प्लस चार, क्योंकि जी एक्स एक बटा तीन एक्स इंटू एक्स माइनस चार है, अर्थात इस एक्स के स्थान पर अब हमें तीन एक्स प्लस चार को लिखना है। तो ये मान इस एक्स के स्थान पर हमें एक बटा तीन एक्स माइनस चार, इस एक्स के स्थान पर हमें क्या लिखना है, इस एक्स के स्थान पर हमें तीन एक्स प्लस चार लिखना है। तो ये मान हो जाएगा एफ तीन एक्स प्लस चार माइनस चार, चार से चार कैंसिल हो जाएगा, तीन एक्स बटा तीन, अर्थात ये मान हो गया एक्स के बराबर। तो ये मान एक्स के बराबर हो गया, तीन एक्स बटा तीन, तीन से तीन भी कैंसिल हो गया, और इस प्रकार हमने जी ओ एफ, इस प्रकार हमने जी ओ एफ एक्स का मान एक्स के बराबर प्राप्त कर लिया। अब हम जी ओ जी वन निकालते हैं। तो जी ओ जी वन का मान स्पष्ट है जी ऑफ जी वन होगा, और जी वन हम देखते हैं कि जी वन का मान क्या होगा, अर्थात हम जी एक्स में एक्स के बराबर एक्स बराबर एक रख दें तो वो जी वन का मान होगा, अर्थात ये मान हो गया एक बटा तीन एक माइनस चार, जो सरल करने से क्या आता है, सरल करने से ये मिलता है जी ऑफ माइनस एक। पुनः हम जी एक्स में जी एक्स हमारा एक बटा तीन एक्स माइनस चार है, इसमें एक्स बराबर माइनस एक रखेंगे और माइनस एक रखने से हमें एक बटा तीन माइनस एक माइनस चार मिलता है, जो, जो हमें देता है माइनस पांच बटा तीन, अर्थात जी ओ जी एक का मान माइनस पांच बटा तीन है। तो इस प्रकार हमने प्रश्न में पूछे गए तीनों मान प्राप्त कर लिए। एफ ओ जी एक्स का मान एक्स है, जी ओ एफ एक्स का मान एक्स है और जी ओ जी एक का मान माइनस पांच बटा तीन है। अब हम अगले प्रश्न को देखते हैं।